जब दो दीन दोस्तों लगातार मार्केट से इतने बड़े बड़े जेकपोट हम निकाल चुके हैं जब कल के दीन दो दो एक्सपाइरी होगा तो क्या नहीं होगा दोस्तों मैं बस यही कहना चाहूँगा जाके प्रीवाले ग्रूप पे जॉइन कर लीजिए कंटीनियूसली दोस्तों दो दीन लगातार लेबल ब्लास्ट किया हैं लिंक डिस्क्रिशन में हैं जॉइन टेलीग्राम बोल के लिखाओ पेले उस लिंक को क्लिक करके जॉइन कर लीजिए मार्केट कुलते ही दोस्तों टेन एट पे क्लियर कट आज के दिन बता दिया था 48,8 812 के उपर अगर 2-5 मिनिट का ग्रीन केंडल क्लोज करेगा तो हमें कॉल करीजना है एंड देन बूम जैसे ही ब्रेक आउट दिया दोस्तों उसके बाद अगर आप देखोगे ये जो चार केंडल है ना भाई छोड़िए ये दो केंडल ही आपको ऑप्सन पे 100 पॉइंट से जादा दे दिये तो जाके फ्री वाले ग्रूप पे जॉइन कर लीजिए कल के दिन पागल पन था कल के दिन भी दोस्तों जो ही मैंने कहा कि भाई 2-2 दिन ब्लास्ट हुआ है कल के दिन मार्केट खुलने के बाद 22,623 के उपर बाय करने को दिया था लाइव मार्केट में 10 बचके 6 मिनिट पे वो ही सेट अफ हैं और जैसे ही दोस्तों निप्टी ने मेरे लेबल ब्रेक आउट किया था वान फ्लो में कल के दिन 100 पॉइंट का मुमेंट दिया था तो जाके यार फ्री वाले गुरूप अभी का भी जॉइन कर लीजिए कल के दिन बैंक निप्टी और फीन निप्टी में क्या होने वाला हैं देखने वाले हैं और ये वीडियो only and only बैंक निप्टी बैंगर एकस्पारी स्पेसियाल में कहना चाहूंगा आप कहोगे बाकी का वीडियो कहा गया भाई निप्टी का भी तो एक्सपाइरी है उसको भी कदर दिया करो मेरे भाई मैं अल्लेडी अप्लोड कर चुका हूँ पाँच बजे अल्लेडी निप्टी का एक्सपाइरी स्पेसियाल वीडियो आ चुका है आप लोगों में कहता हूँ कि यार सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखी है यह सेकेंड वीडियो है जो कि 6 वज़े आ रहा है तो यार यहाँ पर only and only बेग निप्टी डिसकस करेंगा और फिन निप्टी भी बाकी निप्टी और मीडिकेप का वहाँ पर अप्लोड कर चुका हूँ डेली दो वीडियो आता है तो यार लाइक कर दीजी इतना सब कुछ करता हूँ इवेन आज के दिन भी लेवल ब्लास्ट हुआ तो यार लाइक तो बनता है लाइक कर दीजी जो भी आपने कॉल पुट लिया है होल्ड किये हैं कमेंट कीजे कल सुबह आठ में चाली स्क्वाद भी रिप्लाइ दे दूँगा चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों बेंग निप्टी से और सिंपल बात है इवेन आज के दिन यार बहुत अच्छा मोमेंटम दिया था उबर की तरह पांच मिनिट में भी आज के दिन गुर्प पे कॉल दिया था 48600 का ओल 374 से 478 चला गया तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बेंग निप्टी से कल के दिन की बात करूँ प्लान नमबर ए ध्यान से समझे इस बात को पल के दिन के लिए प्लान नमबर ए ये हैं कि अगर मार्केट फ्लेट है फिर लिटिल गेप डाउन खुला उसके बाद साइड उस हुआ एंड देन 48,565 तूटता हुआ आपको दिखा देन टिफ कहीना कहीन आप पुट के तरब जा सकते हैं दोस्तों इसके पीछे रीजन सिंपल है रीजन सिंपल है और वो रीजन है दोस्तों ट्रेंड लाइन अगर आप देखोगे कहीना कहीन एक बाद टच किया था ट्रेंड लाइन अपसाइड का मोमेंट दिया था दूसरी बाद टच किया दोस्तों अपसाइड का मोमेंट दिया और यहाँ पे आके अगर आप देखोगे तीसरी बार भी ट्रेंड लाइन को टच किया and then upside का moment दिया तो अगर कल के दिन trend line टूटा उसके साथ साथ आपने एक चीज़ observe किया होगा कल का जो closing price था कल का जो closing price था आखरी candle का आप देख सकते हैं red candle यहाँ पे close गया था वो ही closing price पे आज के दिन भी कहीं नहीं support लिया है market तो कल के दिन एक बार support लिया आप समझ लीजिए और आज के दिन दो बार तो simple बात है दोस्तों कि कल के दिन trend line टूटा उसके साथ साथ अगर 48,565 support भी टूट जाता है then definitely कहीं नहीं कि हम put के तरब जा सकते हैं plan number B पे अब swipe होते हैं दोस्तों plan number बी यह है कि अगर कल के दिन market fleet खुला उपर गया और इसी zone से यानि कि 48,786 48,803 यहां से M patent बना तो आप sell कर सकते हैं दोस्तों यहां से low low बना तो आप sell कर सकते हैं इस zone से 15 minute का red candle बन गया bearish candle उसका low टूटा तो आप sell कर सकते हैं इस zone से आके कोई भी आपको bearishness दिखे तो sell ही कीजिए region बड़ा simple है यहां पर अगर आप आके देखोगे 48,786 से 48,803 अगर आप देखोगे एक बार यहां पर support लिया clearly देख पार है support लिया दूसरी बार support लिया तीसरी बार support लिया शोथी बार support लिया तो आज के दिन बार बार दोस्तों इसी zone के उपर support ले रहा था finally एक बच के 30 मिनिट पर यह support टूट गया जब support टूट गया तो market आ गया नीचे अब दोस्तों यह support बन चुका है resistance तो कल के दिन अगर यह resistance टच करता है यहां से कुछ bearish signal आपको दिखा जो मैंने बताया then definitely दोस्तों कहीन है कि हम put buy कर सकते हैं clear हो गया और buying के अगर मैं बात करूँ तो कल के दिन बस fleet खुल के अगर 48,803 इसके उपर अगर कुछ price action इसे बनता हुआ दिखा तो आप buy के बारे में सोच सकते हैं क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अब resistance है तो पहला priority दोस्तों resistance टच करने पे sell के तरब जाना चाहिए हाँ resistance breakout बगरा किया तो आप थोड़ा बोड़ा buy कर सकते हैं वो भी कम quantity में क्योंकि उपर resistance है okay plan number B खतम हो गया plan number C ये है कि अगर market कल के दिन बड़ा gap up खुल गया तो M patent बनते ही sell करना है low low दोस्तों बनते ही sell करना है या फिर एक range में रहा और range नीचे की तरफ तूटता हुआ दिखा तो भी sell करना है या फिर head and shoulder pattern बनता हुआ दिखा तो भी sell करना है आज दिखे आज यार एक beautiful head and shoulder pattern बना है clearly आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये है इसलिए मैं बोलता हूँ ये इस type का pattern कल के दिन बनता हुआ दिखा left shoulder, head, right shoulder and then break down neck line का ठीक है impotence ऐसे होता है head and shoulder आप देख सकते हैं proper and proper करे सकते हैं कि proper head and shoulder आपका left shoulder, head and then right shoulder and then break down बहुत अच्छा काम देता है ये सब pattern मगर आप सुर्टों जानते ही होंगे तो कल के दिन अगर gap up खुलेगा तो हम sell का ही priority देंगे आपको pattern बता दिया, region simple है जो भी लोग आखरी time पर यहाँ पर call बगेरा खरीद के गए हैं कल के दिन अगर gap up खुलेगा definitely दोस्तों वो एक कही रखे resistance के आज पास ही खुलेगा जहां से आज के दिन अगर आप देखोगे top से पूरे के पूरे एक smooth fall हुआ है तो कल के दिन इस area पे खुल गया तो जो पहले से seller थे वो ऐसे नहीं जाने वाले definitely यहां से selling pressure create करेंगे तो वेसे ही market नीच आएगा और definitely जो भी लोग यहां पे call खरीद के गहे हैं दोस्तों उनको profit मिलेगा वो अपने profit को buy side position को exit करेंगे तोंगे उसके अगले दिन तो छुट्टी है गुरबार के दिन तो अबेसी बात है कहीं न कहीं दोस्तों expiry, दो expiry होने बाले इसलिए तो gap up खुला तो sell नहीं करेंगे, clear हो गया अब चले जाते हैं दोस्तों plan D पे, buying का conviction तब आएगा अगर कल के दिन market gap down खुल जाए तो अगर market गलती से gap down इसी जोन पे इसी जोन पे खुला, तो दोस्तों double button बनते ही buy, higher high बनते ही buy, या फिर कहीं न कहीं आप कहीं सकते ही कि भाई कुछ भी आपको कहीं न कहीं बुलिस पे टन दिखा तो buy करेंगे, region simple है कि नीचे बहुत सारे support available हैं दोस्तों, और market अभी नीचे नहीं गिरने बाला obvious सी बात है, election बगरा हैं तो नहीं गिरने बाला कहें side is रहेगा फिर उपर market का trend bullish है, technically भी तो obvious सी बात हैं दोस्तों, अगर market give down बगरा खुला तो उपर के तरफ ही जाएगा clear हो गया, 48,700 के आसपास close दिया है हुआ चुके हैं दोस्तों, bank nifty के option chain पे, तो यह हमारे call writer और यह हमारे put writer 48,700 के आसपास close दिया है bank nifty, तो 48,800 पे अगर आप देखोगे 8,31,000 से जादा call writer, अच्छा खासा call writing है, लेकिन असली जलबा दिखाएंगे 48,900 पे 48,900 पे 10,59,000 से जादा call writer बेटे हैं, तो 48,900 के उपर गया देफिनिटली गया है कि हम buying के तरफ सोचेंगे, अगर मैं नीचे की बात करूँ तो 48,600, 500, 400 पे only and onlyود, एक लाग, ठीन लाग, इक लाग, दो लाग, एक लाग, एक लाग एक लाग, इसे पुट राइटर बेटे हैं, तो नीचे कुछ खास support कहीना कहीं, देखने को नहीं मिल रहा हैं, तो हाँ, यह आप कह सकते हैं कि भाई, जो मैंने आपको लेविल बताया था, पहीं पूट राइटर हैं, तो इचना कुछ खास पूट राइटिंग नहीं है, जब के कॉल राइटर आट लाग, दस लाग, आट लाग, भाट शे लाग हैं, क्लियर हो गया दोस्तों, अब चल जाते हैं, फिन निप्टी पे, कि Fin Nifty का क्या हाल चाले अगर कल के दिन Fin Nifty फ्लेट खुला उसके बाद अगर 21,634 तूट जाता है तो इसके नीचे आप सेलिंग का प्लान करेंगे रीजन सिंपल है जोस्तों जैसा हमने Bank Nifty में Trend Line देखा था बिल्कुल वेसे Fin Nifty में है कि Trend Line को एक बाद टच करके उपर गया दूबारा टच करके उपर गया तीसरी बाद टच करके उपर गया चौती बाद टच करके उपर गया एंड देन कल के दिन अगर मान लेते हैं ये Trend Line तूट जाता है यहाँ से ओके उसके साथ-साथ अगर 21,634 जो कहीना कहीन सपोर्ट लेविल है ये तूटता है देन डेफिनिटली कहीना कहीना कहा पूट के तरब जाएंगे अगर मैं बात करूँ बाइंग का तो कल गेपप बगरा खुलके 21,758 अगर तोडता है तो बाइंग का आफ सोच सकते है क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर एक रेजिस्टन्स है अगर इस रेजिस्टन्स के ऊपर जाता है ये डेफिनिटली आप कहीना कहीन बाइंग के बारे में सोचेंगे ग्लियर हो गया दोस्तों बाखी तो भी सेम है गेप अप या फिर गेप डाउन खुलने पे जो मैंने आपको बैंक निप्टी में कहा वीडियो अच्छा लगा वीडियो का लाइक कर दीजिए जाके फ्री वाले ग्रॉप अभी कभी जॉइन हो जाई अपने मैं बापा को बहुत सारा प्यार दीजिए उनका हमेसा ख्यार कीजिए चले दोस्तों मिलते हैं कल के दीन तेंकियो सो मच और जाके निप्टी एक्सपैरी स्पेसियल वीडियो जरूर देखिए टेक क्यार बाइंड सी यू